नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 30 नवंबर, दिन गुरुवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। मुख्यमंत्री चिकित्सा सहायता योजना के लिए ऐसे करे आवेदन। khagaria के डीआरसीसी में आज लग रहा रोजगार मेला। दिसंबर महीने में इतने दिन बैंक रहेगी बंद। बिहार में शिक्षकों को भारी पड़ेगी नेतागिरी। बतौर हेड कोच बने रहने पर राहुल द्रविड़ ने जताई खुशी। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान में बासठ पदों पर निकली भर्ती। भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय के स्कूल शिक्षा और साक्षरता विभाग के अधीन राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान के द्वारा deputy director, deputy director academic, assistant director, शैक्षणिक अधिकारी, अनुभाग अधिकारी, जनसंपर्क अधिकारी, ईडीपी पर्यवेक्षक, ग्राफिक आर्टिस्ट, जूनियर इंजीनियर, सहायक स्टेनोग्राफर, जूनियर असिस्टेंट और मल्टी टास्किंग स्टाफ के बासठ पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में इच्छुक उम्मीदवार जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह H T T P S colon slash slash W W W dot N I O S dot A C dot in slash पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की शुरुआत आज से हो रही, वहीं आवेदन करने की अंतिम तारीख 21 दिसंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो विभिन्न पदों के लिए विभिन्न योग्यताएं निर्धारित की गई है। ऐसे में इच्छुक उम्मीदवार इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी किए गए अधिसूचना को जरूर देख लें। मुख्यमंत्री चिकित्सा सहायता योजना के लिए ऐसे करें आवेदन। बिहार सरकार के स्वास्थ्य विभाग के द्वारा असाध्य बीमारियों से होने वाली मृत्यु दर में कमी लाने के लिए और चिकित्सा का अधिकार सभी को प्राप्त करवाने के लिए मुख्यमंत्री चिकित्सा सहायता योजना चलाई जाती है, जिसके तहत बिहार सरकार की ओर से असाध्य बीमारियों के इलाज के लिए बीस हजार रुपए से लेकर पाँच लाख पचास हजार रुपए तक की आर्थिक सहायता उपलब्ध करवाई जाती है। हालांकि इस योजना का लाभ उठाने के लिए सरकार की ओर से कुछ पात्रता भी निर्धारित की गई है, जिसके तहत चिकित्सा अनुदान की प्राप्ति हेतु वार्षिक आय की अधिकतम सीमा दो लाख पचास हजार रुपए निर्धारित की गई है। वहीं इस योजना का लाभ लेने के लिए जिन दस्तावेजों की जरूरत होगी उनमें सरकारी सीजीएचएस से मान्यता प्राप्त अस्पताल द्वारा निर्गत अद्यतन मूल प्राकलन, अनुमंडल अधिकारी, अंचलाधिकारी कार्यालय से निर्गत अद्यतन मूल आय प्रमाण पत्र तथा पता सहित चिकित्सा पुर्जा की छायाप्रति और आधार कार्ड की छायाप्रति शामिल है। आवेदन करने के लिए सभी जरूरी दस्तावेज लेकर राज्य के सचिवालय स्थित स्वास्थ्य सेवाओं से निदेशक प्रमुख को समर्पित करें। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए या शिकायत दर्ज करवाने के लिए निःशुल्क हेल्पलाइन नंबर 104 पर संपर्क किया जा सकता है। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे Virayatan के बारे में। मानवता की सेवा पर ध्यान केंद्रित करने वाला यह जैन संस्थान पहाड़ियों और बगीचे के बीच स्थित है, जो अपने आगंतुकों को शांत और शांति का एहसास देता है। Virayatan भारत में जैन धर्म के सिद्धांतों पर आधारित एक धार्मिक संगठन है। संगठन की स्थापना आचार्य श्री चंदन जी ने उन्नीस में भगवान महावीर के पच्चीसवें निर्वाण महोत्सव के अवसर पर की थी। संगठन के तीन मुख्य बिंदु क्षेत्र हैं सेवा, शिक्षा और साधना। Virayatan सेवा की अवधारणा को बढ़ावा देने वाला एकमात्र जैन संगठन है। इसकी आर्ट गैलरी श्री ब्राह्मी कला मंदिर जैन धर्म के 24 तीर्थंकरों के जीवन को प्रदर्शित करते हुए उनके अहिंसा दर्शन को दर्शाने वाले बेहतरीन पर्यटक आकर्षण है। यहाँ के विशाल उद्यान क्षेत्र में विभिन्न तरह के फलों एवं फूलों के पेड़ और आसपास के पहाड़ी क्षेत्र यहाँ आने वाले पर्यटकों को ताजगी से भरपूर वातावरण का अनुभव कराते हैं। नवनियुक्त शिक्षकों को KK Pathak का अल्टीमेटम। माध्यमिक शिक्षक निदेशक कन्हैया प्रसाद के द्वारा शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak के निर्देश पर एक आदेश जारी कर नवनियुक्त शिक्षकों को अल्टीमेटम दिया गया है, जिसमें स्पष्ट तौर पर कहा गया है कि शिक्षा विभाग द्वारा बिहार लोक सेवा आयोग से चयनित विद्यालय अध्यापकों को औपबंधिक नियुक्ति पत्र दिया जा चुका है। विद्यालयों में योगदान की प्रक्रिया चल रही है, लेकिन यह योगदान प्रक्रिया अनवरत नहीं चलती रहेगी और यह तय स्थिति को समाप्त कर दी जाएगी। ऐसे में संबंधित विद्यालय अध्यापकों को यह सूचित किया जाता है कि वैसे टीचर जो पूर्व में किसी भी सरकारी नौकरी में नहीं थे, वे 30 दिसंबर शाम 5 बजे तक हर हाल में अपने विद्यालय में अपना योगदान दे दें। ऐसा नहीं करने वाले शिक्षकों का बाद में योगदान स्वीकृत नहीं किया जाएगा और ऐसा माना जाएगा कि वे टीचर बनने के इच्छुक नहीं है। वहीं वैसे शिक्षक जो पहले से किसी सरकारी नौकरी में है और उन्होंने नियोक्ता को त्याग पत्र सौंप दिया है लेकिन अभी स्वीकृत नहीं हुआ है, तो वो 7 दिसंबर 2023 तक शाम 5 बजे तक विद्यालय में योगदान दें और अपना अध्यापन का कार्य आरंभ करें। अब ठंड में भी बिहार के लोगों को मिलेगी लीची का स्वाद। राष्ट्रीय लीची अनुसंधान केंद्र के द्वारा बिहार के बाजारों में जनवरी में भी लीची मिल सके, इसके लिए एक पहल की शुरुआत की जाएगी, जिसके तहत भावी योजना को लेकर अनुसंधान केंद्र के निदेशक डॉक्टर विकास दास अगले सप्ताह तमिलनाडु जाने वाले हैं, जहां वे यह पता करेंगे कि वहां कौन सी लीची है जो जनवरी में फलती है, क्योंकि बिहार में लीची का मौसम मई से जून महीने तक रहता है। ऐसे में तमिलनाडु जाकर निदेशक वहाँ फलने वाली लीची की वैरायटी का पता करेंगे और यह जानने की कोशिश करेंगे कि उसे बिहार में लाकर विकसित किया जा सकता है या नहीं। इसके साथ ही इस दौरान निदेशक यह भी देखेंगे कि यहाँ की लीची का वहां विकसित करने की क्या संभावना है। अगर सब कुछ सही रहता है तो आने वाले दिनों में जनवरी महीने में तमिलनाडु से लीची लाकर बिहार के बाजारों में उपलब्ध कराई जाएगी। अब घर बैठे ही बना सकेंगे Ayushman card. अगर आप भी Ayushman card बनवाने की सोच रहे हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि अब आप घर बैठे ही अपना Ayushman card बनवा सकते हैं। इसके लिए आपको इस सेंटर या अस्पतालों के कार्यालय का चक्कर लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बता दें कि Ayushman card के लिए आवेदन करने के लिए आपके पास पोर्टल या राशन कार्ड से संबंध मोबाइल नंबर होना चाहिए, जिससे आप लॉगिन करने का काम करेंगे। हालांकि आवेदन करने से पहले आप सरकार की वेबसाइट पर जाकर ये जरूर चेक कर ले कि आप इस कार्ड के पात्र हैं या नहीं। अगर आप पात्र होंगे तो फॉर्म भरने के लिए आपके सामने ऑप्शन खुल जाएंगे, जिसके बाद आप अपनी जानकारी भरकर Ayushman card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बता दें कि इसका लाभ बीपीएल और एपीएल के परिवारों को अलग अलग मिलता है। एक तरफ जहां बीपीएल के परिवारों को 5 लाख रुपए तक के मुफ्त इलाज की सुविधा दी जाती, तो वहीं दूसरी ओर एपीएल कार्डधारी परिवारों को पचास हजार रुपए तक की मुफ्त सुविधा उपलब्ध कराई जाती है।
सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर BPSC कार्यालय के सामने शिक्षक अभ्यर्थियों का प्रदर्शन। बीते दिन राज्य के विभिन्न जिलों से आए शिक्षक अभ्यर्थियों के द्वारा BPSC कार्यालय के सामने बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से प्रथम चरण में शिक्षक बहाली को लेकर ली गई परीक्षा के सप्लीमेंट्री रिजल्ट को जारी करने की अपनी मांग को लेकर जमकर प्रदर्शन किया गया। इस दौरान अभ्यर्थियों के द्वारा कहा गया कि BPSC की ओर से घोषणा की गई थी कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट भी जारी की जाएगी, लेकिन अभी तक सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी नहीं किया गया है, जो कि शिक्षक अभ्यर्थियों के साथ अन्याय है। वहीं इस दौरान एक अभ्यर्थी के द्वारा बताया जाता है कि हम लोगों का कट ऑफ मार्क्स में छांट दिया गया था और उम्मीद दी गई थी कि सप्लीमेंट्री लिस्ट अगर जारी होगी तो हमें नौकरी मिल जाएगी, लेकिन सप्लीमेंट्री सीट जारी नहीं हुई है और हम अपनी इसी मांग को लेकर BPSC कार्यालय पहुंचे हैं और अपनी मांग के लिए प्रदर्शन कर रहे हैं। हमारी मांग है कि जल्द से जल्द सप्लीमेंट्री सीट जारी की जाए। 720 लीटर Mahua शराब के साथ सात मोटरसाइकिल जब्त। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश तो की जा रही, लेकिन उसमें कुछ खास सफलता नहीं मिल पा रही। बता दें कि ताजा मामला बिहार के नवादा जिले के फतेहपुर परना डाबर थाना क्षेत्र का है, जहाँ गुप्त सूचना के आधार पर स्थानीय थानाध्यक्ष जितेंद्र कुमार के निर्देश पर एसआई सह विधि व्यवस्था प्रभारी गोविंद प्रसाद सिंह के द्वारा पुलिस बल के सहयोग से परना डाबा थाना क्षेत्र के सीमा अब्दुल गाने से सटे बेला गांव के समीप छापेमारी करते हुए सात मोटरसाइकिल और उस पर लदा हुआ करीब 720 लीटर देशी Mahua शराब बरामद किया गया है। हालांकि इस दौरान तस्कर भागने में सफल रहे। फिलहाल पुलिस के द्वारा मोटरसाइकिल जब्त कर लिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस बात की जानकारी थानाध्यक्ष के द्वारा दी गई है। Bihari Birthday Special में आज हम बात करेंगे अनुकूल सुधाकर रॉय के बारे में। अनुकूल सुधाकर रॉय का जन्म आज ही के दिन उन्नीस सौ अंठानवे में हुआ था। यह भारतीय क्रिकेटर हैं जो झारखंड और कोलकाता नाइट राइडर्स के लिए खेलते हैं। दिसंबर 2017 में उन्हें 2018 अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप के लिए भारत की टीम में नामित किया गया था। वह अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप में संयुक्त रूप से सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज थे। उनका जन्म बिहार राज्य के भेड़हा रोसेरा में हुआ था। उन्होंने 8 फरवरी 2018 को 2017 से 18 विजय हजारे ट्रॉफी में झारखंड के लिए अपने लिस्ट ए की शुरुआत की। उन्होंने 1 नवंबर 2018 को 2018 से 19 रणजी ट्रॉफी में झारखंड के लिए प्रथम श्रेणी में पदार्पण किया। वह टूर्नामेंट में झारखंड के लिए 9 मैचों में 30 विकेट लेने वाले अग्रणी विकेट लेने वाले गेंदबाज थे। उन्होंने 21 फरवरी 2019 को 2018 से 19 सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में झारखंड के लिए अपना 2020 डेब्यू किया। अक्टूबर 2019 में उन्हें 2019 से 20 देवधर ट्रॉफी के लिए इंडिया बी की टीम में नामित किया गया था। फरवरी 2022 में उन्हें 2022 इंडियन प्रीमियर लीग टूर्नामेंट के लिए नीलामी में कोलकाता नाइट राइडर्स द्वारा खरीदा गया था। उन्होंने 2 मई 2022 को आरआर के खिलाफ अपनी नई टीम के लिए पदार्पण किया।
khagaria के डीआरसीसी में आज लग रहा रोजगार मेला। अगर आप बेरोजगार हैं और रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि आज यानी कि 30 नवंबर को khagaria के डीआरसीसी यानी कि जिला निबंधन एवं परामर्श केंद्र में एक दिवसीय रोजगार मेला का आयोजन किया जा रहा है। ऐसे में इस रोजगार मेला में जो भाग लेना चाहते हैं वो जिला नियोजनालय में अपना निबंधन कराकर इसमें भाग ले सकते हैं। इस रोजगार मेला में बीस से चालीस वर्ष तक के आयु वर्ग वाले मैट्रिक पास अभ्यर्थियों को नौकरी का अवसर प्रदान किया जाएगा। इस बारे में जिला नियोजन पदाधिकारी राणा अमितेश के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि इस जॉब कैंप में भाग लेने वाले उम्मीदवारों को नियोजनालय की तरफ से सभी सुविधाएं मुफ्त में उपलब्ध कराई जाएंगी। वहीं इस जॉब कैंप में भाग लेने के लिए अभ्यर्थियों को अपने साथ दस्तावेज के रूप में Aadhaar card, passport size photo, शैक्षणिक प्रमाण पत्र लेकर आयोजन स्थल पर पहुंचना होगा। इसमें भाग लेने के लिए सुबह दस बजे से दोपहर दो बजे तक का समय निर्धारित किया गया है। दिसंबर महीने में इतने दिन बैंक रहेगी बंद। अगर आप दिसंबर महीने में बैंक से जुड़ा कोई काम करने की सोच रहे हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि अगले महीने यानी कि दिसंबर में बैंक के बंद होने को लेकर आरबीआई की ओर से बैंक हॉलिडे लिस्ट जारी कर दी गई है, जिस, जिसके तहत बिहार में दिसंबर महीने में बैंकों की छुट्टी कुल आठ दिन होने वाली है। इन आठ दिनों में सात दिनों की छुट्टी साप्ताहिक छुट्टी होगी, तो वहीं एक दिन की छुट्टी क्रिसमस की छुट्टी होगी। वहीं अगर हम बिहार के अलावा अन्य जिलों की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, गोवा सहित कई राज्यों में क्रिसमस की छुट्टी दो या तीन दिन की होगी। वहीं कुछ राज्यों में राज्य स्थापना दिवस और अन्य कार्यक्रमों को लेकर बैंक बंद रहेगी। मुख्य शाखा प्रबंधक मिथिलेश कुमार ने बताया कि छुट्टियों के दौरान भी ऑनलाइन सेवाएं जारी रहेंगी। लोग ऑनलाइन बैंकिंग का लाभ ले सकते हैं। इसके अलावा एटीएम भी चालू रहेगा। बिहार में जेल से बाहर आए अपराधियों पर नजर रखेगी पुलिस। पुलिस मुख्यालय के एडीजी जितेंद्र सिंह गंगवार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि बिहार में जेल के अंदर ही नहीं, अब जेल से बाहर आए अपराधियों पर भी बिहार पुलिस के द्वारा तकनीक के आधार पर उन पर नजर रखने के लिए एक नए सॉफ्टवेयर पर काम किया जा रहा है, जिसका नाम क्राइमेक है, यानी कि क्रिमिनल मल्टी एजेंसी सेंटर। इससे कई राज्यों की पुलिस और उससे जुड़ी एजेंसी जुड़ी रहती है। ऐसे में जैसे ही जेल से कोई अपराधी छूटेंगे, उसकी सूचना स्थानीय थानों को मिल जाएगी। उन्होंने बताया कि सॉफ्टवेयर के माध्यम से अपराधियों के बारे में आसानी से एक से दूसरे राज्य को जानकारी शेयर की जा सकती है। वहीं सॉफ्टवेयर की मदद से अंतर्राज्यीय अपराधियों पर नजर रखने में और गिरफ्तार करने में आसानी होगी। इन सबके अलावा बिहार के थानों में क्राइम डिटेक्शन सॉफ्टवेयर भी उपलब्ध करवाया जा रहा है, ताकि अपराध एवं अपराधियों की प्रवृत्ति की पहचान कर उनके खिलाफ कारगर कार्रवाई की जा सके। सीएम नीतीश का आज sheohar दौरा स्थगित, नई तिथि होगी जारी। आज यानी कि 30 नवंबर को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार sheohar के दौरा पर जाने वाले थे, जिसे किसी तकनीकी कारणों से स्थगित कर दिया गया है। ऐसे में अब सीएम के sheohar दौरे को लेकर नई तारीख की घोषणा जल्द ही की जाएगी। बता दें कि इस बात की जानकारी जिला जनसंपर्क पदाधिकारी राकेश कुमार के द्वारा दी गई है। उन्होंने बताया कि जिन भी योजनाओं का शिलान्यास या उद्घाटन होना है वह मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा ही किया जाएगा। हालांकि उनकी आज होने वाली दौरे को टाल दिया गया है, लेकिन जल्द ही नई तारीख की घोषणा की जाएगी। मालूम हो कि आज सीएम नीतीश के द्वारा sheohar में ग्यारह दशमलव नौ आठ करोड़ की लागत से बनी बाबा भुवनेश्वर नाथ महादेव मंदिर देकुली धाम के जीर्णोद्धार का शिलान्यास किया जाने वाला था, इसके अलावा साठ दशमलव एक आठ करोड़ रुपए की लागत से तैयार हुए स्टार्म वाटर ड्रेनेज प्रोजेक्ट का शिलान्यास, पंद्रह लाख की लागत से निर्मित पंडित रघुनाथ झा की प्रतिमा का अनावरण, शून्य तीन दशमलव छह आठ करोड़ की लागत से निर्मित बस पड़ाव का उद्घाटन व तीन दशमलव छह सात करोड़ रुपए की लागत से बने वाले सर्किट हाउस का शिलान्यास भी किया जाने वाला था। बिहार में शिक्षकों को भारी पड़ेगी नेतागिरी। इन दिनों शिक्षा विभाग के द्वारा नवनियुक्त शिक्षकों को लेकर कई फरमान जारी किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में अब विभाग की ओर से एक और फरमान जारी किया गया है। दरअसल माध्यमिक शिक्षा के निदेशक कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव के द्वारा राज्य के सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को एक पत्र लिखा गया है और उसमें निर्देश देते हुए कहा गया है कि शिक्षकों को अब नए आदेश के तहत मीडिया में अपने विचारों को व्यक्त नहीं करना होगा और साथ ही वे अपनी मांगों को लेकर हड़ताल अथवा किसी तरह का कोई प्रदर्शन भी नहीं करेंगे। अगर शिक्षकों के द्वारा ऐसा किया जाता है तो उनके खिलाफ अनुशासनिक कार्रवाई की जाएगी। बता दें कि जारी पत्र में कहा गया है कि कई बार प्रारंभिक माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों के कुछ शिक्षकों के द्वारा विभिन्न सोशल मीडिया और अखबारों के माध्यम से अपने विचार प्रकट किए जाने की सूचना मिलती रहती है, जिसमें कभी-कभी राज्य सरकार की नीतियों की आलोचना भी की जाती है और उनके नीतियों का विरोध भी किया जाता है। ऐसे में शैक्षणिक माहौल भी खराब होते हैं, जिसको देखते हुए विभाग की ओर से यह कदम उठाया गया है। बिहार में बदला मौसम का मिजाज। बिहार में पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने से मौसम में बदलाव आया है। बिहार में अगले 24 घंटे के दौरान मौसम शुष्क बना रहेगा। मौसम विभाग के अनुसार अगले एक से दो दिनों में पूर्वा हवा की रफ्तार बढ़ने की संभावना है, जिसके कारण से ठंड में ज्यादा इजाफा देखने को मिलेगी। न्यूनतम तापमान में मामूली वृद्धि और गिरावट दर्ज की जा सकती है। मौसम विभाग की माने तो अभी बंगाल की खाड़ी में एक चक्रवर्ती परिसंचरण बन रहा है, यह तीस नवंबर के बाद बदल जाएगा। इसी के चलते पूरे प्रदेश में पूर्व हवा का प्रभाव जारी रहेगा। पटना मौसम विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिक कुमार गौरव के मुताबिक पिछले 24 घंटों के दौरान राज्य के न्यूनतम तापमान में कोई विशेष परिवर्तन की संभावना नहीं है। हल्के स्तर का कुहासा राज्य के उत्तर पूर्व भाग के एक या दो स्थानों, वहीं बिहार के बाकी हिस्सों में धुंध छाए रहने का अनुमान है। बता दें कि मौसम विभाग के द्वारा जारी किए गए पूर्वानुमान के अनुसार बिहार में फिलहाल मौसम शुष्क बना रहेगा। बिहार में आज से नहीं कटेगा फिजिकल चालान। बीते दिन सोनपुर मेला में बिहार पुलिस प्रदर्शनी का उद्घाटन करने पहुंचे बिहार पुलिस सशस्त्र पुलिस बल के डीजी अमरिंदर कुमार अंबेडकर के द्वारा मंच से सभी को संबोधित करते हुए यह जानकारी दी गई कि 30 नवंबर से बिहार में फिजिकल चालान नहीं कटेगा। उन्होंने कहा कि मोटर व्हीकल एक्ट में उल्लंघन के लिए पूरी तरह डिजिटल रूप से चालान कटेगा। बिहार पुलिस की कैशलेस सेवा होगी। उन्होंने जानकारी देते हुए कहा कि हमारे कॉल सेंटर पर प्रतिदिन आने वाले हजारों कॉल का रिस्पॉन्स टाइम साढ़े सत्रह मिनट है, लेकिन आने वाला दूसरा फेज और भी व्यापक विस्तार होगा। उन्होंने कहा कि उसकी रिस्पांस टाइम और कम होगी और इमरजेंसी सेवाएं बढ़ाई जाएंगी। दूसरे फेज में लगभग 1200 फोर व्हीलर और 450 मोटरसाइकिल इमरजेंसी कॉल अटेंड करेंगी। अग्निशमन सेवा का मर्ज एरिया और भी बढ़ेगा।
स्कूल छुट्टियों को लेकर संजय कुमार झा ने अफवाह फैलाने वालों को दी सलाह। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा 2024 में स्कूलों की छुट्टियों को लेकर जारी किए गए कैलेंडर का मुद्दा खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। बता दें कि अब इसी को लेकर बिहार सरकार में जल संसाधन मंत्री संजय कुमार झा के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर अफवाह फैलाने वाले लोगों को सलाह दी गई है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि जो लोग यह अफवाह फैला रहे थे कि बिहार सरकार ने स्कूलों में महाशिवरात्रि, जानकी नवमी, श्री कृष्ण जन्माष्टमी जैसी छुट्टियां समाप्त कर दी है, वे संलग्न सूची देखकर अपनी जानकारी दुरुस्त कर ले। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग ने सामान्य और उर्दू स्कूलों के लिए वहां के अधिकतर विद्यार्थियों की सुविधा के अनुरूप छुट्टियों का अलग अलग कैलेंडर जारी किया है, लेकिन दोनों स्कूलों में छुट्टियों की कुल संख्या बराबर है। और हाँ, वर्ष 2024 में रामनवमी, महावीर जयंती, सम्राट अशोक जयंती, वीर कुंवर सिंह जयंती आदि ग्रीष्मावकाश के दौरान होगी। बता दें कि इस पोस्ट में संजय कुमार झा के द्वारा शिक्षा विभाग के द्वारा जारी की गई प्रेस विज्ञप्ति की तस्वीर भी शेयर की गई है। आज तेजस्वी यादव ने बुलाई बड़ी बैठक। आज यानी कि 30 नवंबर को बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं की एक बैठक बुलाई गई है, जिसमें जिले सहित राष्ट्रीय प्रवक्ता भी शामिल होंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आज होने वाली यह बैठक तेजस्वी यादव के पांच देश रत्न मार्ग में स्थित आवास में आयोजित की जाएगी। वहीं इस बैठक का समय सुबह ग्यारह बजे निर्धारित किया गया है। इस बैठक को लेकर राजद नेता मृत्युंजय तिवारी के द्वारा कहा गया कि दस वर्षों में जो केंद्र सरकार की नाकामी है उसको जनाजन तक कैसे पहुंचाया जाए। बीजेपी ने जनता युवाओं के साथ धोखाधड़ी किया है, वह सब जनता के बीच कैसे लाया जाए, इस पर चर्चा की जाएगी। और, और साथ ही नीतीश तेजस्वी यादव की सरकार के द्वारा पढ़ाई लिखाई, सिंचाई और कार्रवाई सरकार के तौर पर काम करने का वादा जो किया गया था उसे पूरा कर रही है। राज्य सरकार किस तरह से बिहार में काम कर रही है इसको भी बताया जाएगा। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार के द्वारा युवाओं को रोजगार दिया गया, आरक्षण दिलाया गया, राज्य में जातीय जनगणना करवाई गई, इन सभी महत्वपूर्ण कार्यों के बारे में प्रवक्ता के द्वारा जन जन को बताया जाएगा। बतौर हेड कोच बने रहने पर राहुल द्रविड़ ने जताई खुशी। आईसीसी विश्व कप 2023 के बाद हेड कोच के रूप में राहुल द्रविड़ के अनुबंध की अवधि समाप्त हो गई थी। ऐसे में बीसीसीआई के द्वारा इस पर सार्थक चर्चा कर सर्वसम्मति से राहुल द्रविड़ के कार्यकाल को बतौर हेड कोच के रूप में आगे बढ़ाने का निर्णय लिया गया है। वहीं इस पर बीसीसीआई के अध्यक्ष रोजर बिन्नी के द्वारा कहा गया कि राहुल द्रविड़ की दूरदर्शिता, व्यावसायिकता और दृढ़ प्रयास टीम इंडिया की सफलता में महत्वपूर्ण स्तंभ रहे हैं। भारतीय क्रिकेट टीम के मुख्य कोच के रूप में आप हमेशा अत्यधिक जाँच के दायरे में रहते हैं और मैं इसका विस्तार करता हूँ। मुझे खुशी है कि उन्होंने मुख्य कोच बने रहने का प्रस्ताव स्वीकार कर लिया और यह आपसी सम्मान की बात करता है। वहीं राहुल द्रविड़ के द्वारा हेड कोच के रूप में विस्तार मिलने के बाद कहा गया कि मैं बीसीसीआई और पदाधिकारियों को मुझ पर भरोसा रखने, मेरे दृष्टिकोण का समर्थन करने और इस अवधि के दौरान समर्थन प्रदान करने के लिए धन्यवाद देता हूं। कोचिंग की वजह से मुझे अपने परिवार वालों से दूर रहना पड़ता है। मैं अपने परिवार के त्याग और समर्थन की गहराई से सराहना करता हूँ।
बिहार के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। दिल्ली के सम्राट आलमगीर द्वितीय की सत्रह सौ उनसठ में उनके मंत्री ने हत्या की। गुड़ियों का संग्रहालय दिल्ली की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में मशहूर कार्टूनिस्ट के शंकर पिल्लई ने की थी। प्रियंका चोपड़ा दो हज़ार में मिस वर्ल्ड बनी। मुंबई में हुए आतंकी हमले के बाद सरकार ने दो हज़ार आठ में संघीय जांच एजेंसी के गठन की घोषणा की। सरकार ने एस ए टी रिजवी वेतन समिति का कार्यकाल बढ़ाने का निर्णय लिया। प्रसिद्ध वैज्ञानिक जगदीश चंद्र बोस का जन्म अठारह सौ अंठावन में हुआ। भारतीय इतिहासकार रोमिला थापर का जन्म उन्नीस सौ इकतीस में हुआ। हिंदी फिल्मों की प्रसिद्ध पार्श्व गायिका सुधा मल्होत्रा का जन्म उन्नीस सौ छत्तीस में हुआ। हिंदी की प्रसिद्ध साहित्यकार मैत्रेयी पुष्पा का जन्म उन्नीस सौ चौवालीस में हुआ। अंग्रेजी और बांग्ला भाषा के प्रसिद्ध लेखक रमेश चंद्र दत्त का निधन उन्नीस सौ नौ में आज ही के दिन हुआ था। प्रसिद्ध तेलुगु साहित्यकार गुरुजाडा अप्पा राव का निधन उन्नीस सौ पंद्रह में हुआ। भारतीय वैज्ञानिक और स्वदेशी आंदोलन प्रणेता राजीव दीक्षित का निधन दो हज़ार दस में हुआ। भारत के बारहवें प्रधानमंत्री इंद्र कुमार गुजराल का निधन दो हज़ार बारह में हुआ। वायरल में आज हम बात करेंगे डिजिटल मीडिया चैनलों के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे डिजिटल मीडिया चैनलों के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि ministry of information and broadcasting द्वारा जारी किए जाने का दावा करने वाला एक पत्र बताता है कि कुछ डिजिटल मीडिया चैनलों को बीस लाख रुपए के विज्ञापन चलाने के लिए जारी किया गया है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह पत्र फर्जी है। Ministry of information and broadcasting ने ऐसा कोई पत्र जारी नहीं किया है। व्हाट्सएप का व्यू वंस फोटो या वीडियो फीचर अब मिलेगा डेस्कटॉप पर भी। व्हाट्सएप ने एक नया फीचर डेस्कटॉप ऐप के लिए जारी किया है। दरअसल अब आप डेस्कटॉप ऐप से भी किसी फोटो और वीडियो को व्यू वंस के लिए सेट कर सकते हैं। कंपनी ने ये फीचर मोबाइल यूजर्स को काफी पहले दे दिया था। यूजर्स जब किसी फोटो और वीडियो को व्यू वंस के लिए सेट करते हैं तो ये एक बार देखने के बाद खुद ब खुद डिलीट हो जाती है। ये फीचर प्राइवेसी बनाए रखने में मदद करता है। बता दें इस बात की जानकारी व्हाट्सएप पर नजर बनाए रखने वाली वेबसाइट डब्ल्यू ए बीटा इन्फो के द्वारा शेयर की गई है। वहीं रिपोर्ट के अनुसार इस पिछले कुछ हफ्तों में कुछ उपयोगकर्ताओं के लिए पहले ही उपलब्ध कराया जा चुका है। यदि आपको अभी तक अपने किसी भी डेस्कटॉप या वेब ऐप पर विकल्प नहीं दिख रहा है तो अंततः इसके आने की संभावना है। सुनिश्चित करें कि एप्लीकेशन उनके नवीनतम संस्करण में अपडेट किए गए हों। जाने क्यों ट्रेन में होती है मजिस्ट्रियल चेकिंग। कई बार आपने ट्रेन में सफर करने के दौरान देखा होगा कि बिना टिकट यात्रा करने वाले यात्री मजिस्ट्रियल चेकिंग सुनकर घबरा जाते हैं। बता दें कि ऐसा इसलिए क्योंकि इस चेकिंग के दौरान बिना टिकट यात्रियों पर तत्काल जुर्माना लगाया जाता है और पैसे नहीं चुकाने पर वहीं से जेल भेज दिया जाता। बता दें कि यह चेकिंग ट्रेन या स्टेशन पर नहीं होती बल्कि चलती ट्रेनों पर होती है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि देश भर में कई स्टेशन पर मजिस्ट्रियल चेकिंग की जाती है। इस चेकिंग के तहत ट्रेन को किसी छोटे स्टेशन पर अचानक से रोक दिया जाता है या चलती ट्रेन में रेलवे का स्टाफ पुलिसकर्मियों के साथ सवार होकर टिकट चेकिंग करता है और अगर इस दौरान कोई यात्री पकड़ा जाता है तो उसे रेलवे मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाता है, जिसके बाद रेलवे मजिस्ट्रेट के द्वारा आरोपी यात्री पर जुर्माना लगाया जाता है और अगर इस दौरान किसी यात्री के द्वारा जुर्माना देने से मना किया जाता है तो उन्हें जेल भेज दिया जाता।
इसरो प्रमुख ने अगले मिशन गगनयान को लेकर दी जानकारी। बीते दिन वैश्विक ऊर्जा संसद के तेरहवें सत्र में भाग लेने के लिए पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता पहुंचे भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथ के द्वारा कोलकाता राजभवन में पत्रकारों से बातचीत करते हुए चंद्रयान तीन की सफलता और आगे की योजना के बारे में जानकारी दी गई। उन्होंने कहा कि आने वाले समय में जी बीस नामक एक उपग्रह लॉन्च किया जाएगा, जो जी बीस देशों के साथ साथ पूरी दुनिया के हितों को पूरा करेगा। उन्होंने कहा कि जी बीस उपग्रह को लेकर तैयारियां की जा रही हैं। इस उपग्रह की मदद से दुनिया भर के देशों को विज्ञान और प्रौद्योगिकी के साथ साथ शांति और वैश्विक मामले, पर्यावरण, संस्कृति और मानव संसाधन के विकास में मदद मिलेगी। मालूम हो कि इस दौरान इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथ को पश्चिम बंगाल के राज्यपाल सीवी आनंद बोस के द्वारा विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में विशेष उपलब्धियां हासिल करने के लिए राज्यपाल उत्कृष्टता पुरस्कार से सम्मानित किया गया। दक्षिण बिहार में इंटेली स्मार्ट लगाएगा पैंतीस दशमलव एक शून्य लाख स्मार्ट प्रीपेड मीटर। बीते दिन विद्युत भवन में South Bihar power distribution company limited के प्रबंध निदेशक महेंद्र कुमार की अध्यक्षता में स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाने वाली एजेंसी इंटेली स्मार्ट के अधिकारियों के साथ बैठक की गई। इस दौरान प्रबंध निदेशक महेंद्र कुमार के द्वारा निर्देश देते हुए एजेंसी को कहा गया कि स्मार्ट मीटर के इंस्टॉलेशन हेतु सभी तैयारियों को पूरा कर लिया जाए और दिसंबर 2023 से गया जिला से इसकी शुरुआत की जाए। बता दें कि इस दौरान कुल पैंतीस दशमलव एक शून्य लाख स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाने के लिए इकरारनामा किया गया है और ये मीटर बिहार के जिन जिलों में लगाए जाने हैं उनमें अरवल, औरंगाबाद, भोजपुर, बक्सर, गया, jehanabad, kaimur, लखीसराय, munger, nalanda, नवादा, patna एवं रोहतास जिला शामिल है। इसके साथ ही उन्होंने डिस्कॉम एवं एजेंसी के अधिकारियों को पर्याप्त मात्रा में मीटर के स्टॉक को रखने का निर्देश दिया है ताकि मीटर इंस्टॉलेशन के दौरान किसी प्रकार की दिक्कत न हो। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि BPSC, बिहार पुलिस, दारोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 का पहला संस्करण 10 से 17 दिसंबर तक कहां में आयोजित किया जाएगा? Option A New Delhi, option B Patna, option C Chennai, option D Ahmedabad. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए नई दिल्ली। अगला सवाल, हाल ही में पूर्व क्रिकेटर सौरव गांगुली को किस राज्य का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? Option A Jharkhand, option B Uttar Pradesh, option C Gujarat, option D Paschim Bengal. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी पश्चिम बंगाल। अगला सवाल, निम्न में से कौन patna कलम शैली से संबंधित चित्रकार है? Option A Hulas Lal, option B Jairam Das, option C Shivdayal एवं ईश्वरी प्रसाद, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। अगला सवाल, मधुबनी चित्रकला का संबंध किस राज्य से है? Option A Uttar Pradesh, option B Bihar, option C Tamil Nadu, option D Orissa. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी बिहार। अगला सवाल, भारत का वह कौन सा प्रथम राज्य है जिसने भूमि सुधार कानून बनाए? Option A Bengal, option B Orissa, option C Bihar, option D Andhra Pradesh. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी बिहार। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है राजकिशोर महतो, गोनर शर्मा, रविशंकर, मोहम्मद सकीर हुसैन, विकास दास, जितेंद्र ठाकुर, नुनू गोलू कुमार, रवि कुमार राज, शोभानंद ठाकुर, सदुल्लाह पलवी, राजीव कुमार, अमरेश कुमार, नरेश राम, सुबोध संजीव राज। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में ठंड की क्या स्थिति है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।